नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग now में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Narendra Modi को NDA संसदीय दल का नेता सर्वसम्मति से चुन लिया गया है। संसद भवन के सेंट्रल हॉल में NDA की बड़ी बैठक हुई, जिसमें तमाम NDA के सांसद मौजूद रहे। NDA के सहयोगी दलों के तमाम नेताओं ने सर्वसम्मति से Narendra Modi के नाम पर मोहर लगा दी है। अब शाम तक खबर है कि पीएम मोदी सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे और 9 तारीख को शपथ समारोह की भव्य तैयारी है। लेकिन पीएम मोदी ने अपने भाषण में कई बड़ी-बड़ी बातें कही है। पीएम मोदी ने यह कहा है कि यह सबसे मजबूत अलायंस है और आगे आने वाले 5 साल नहीं बल्कि 10 साल की रूपरेखा भी तय कर दी है। तो आगे नए सरकार बनाने की गठन की तैयारी क्या कुछ चल रही है, इस बैठक से जुड़ी तमाम अपडेट भी आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief DrManishKumar. Narendra Modi तो 5 साल नहीं अगले 10 साल के बारे में बता रहे हैं।
देखिए, आज बहुत लोगों का कलेजा छटपटा रहा होगा क्योंकि एक ऐसी तस्वीर आई संसद के अंदर से यहाँ पे कि जिसमें Nitish Kumar जब प्रधानमंत्री मोदी से मिले, उनके पैर को छू लिया।
पैर छुआ,
आप ये समझिए कि ये अनायास ऐसा नहीं कि वो उम्र में बहुत बड़े हैं या ये है, this is the kind of respect लोगों के दिमाग के बैकग्राउंड में जो है सब कॉन्शियस में रहता है कि such a great leader he is कि आप झुक गए। अब पहले एक बात समझ लीजिए, जब इस स्तर पे मीटिंग होती है कि सब लोग समर्थन देना शुरू कर देते हैं और प्रधानमंत्री को चुन लिया जाता है, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो अलायंस पार्टनर्स हैं उनके साथ डील्स पूरी हो गई, किसको क्या मिलेगा, कैसे कितने सीटें मिलेगी, नहीं मिलेगी, ये सारी चीजें जो है वो फाइनल हो गई हैं। लेकिन जो फाइनल हुआ है उसकी जानकारी हमारे पास है। ये बहुत बड़ी खबर इस वक्त मैं आपको दे रहा हूं कि क्या-क्या जो बहुत सारे लोग कह रहे थे प्रधानमंत्री कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, कहानी बहुत ही साफ है। जेडीयू को दो मंत्रालय दिया जाएगा, दो मंत्री जेडीयू के होंगे और उसमें भी बहुत सारी कहानियां आ रही है, पंचायती राज और रूरल डेवलपमेंट, ये दो मंत्रालय जो है जो जेडीयू के खाते में गया है। टीडीपी के खाते में दो मंत्रालय टीडीपी के भी खाते में है, सिविल एविएशन और स्टील। सिविल एविएशन इसलिए कि जब अटल बिहारी Vajpayee की सरकार थी तब टीडीपी जब आई थी तब भी ये सिविल एविएशन टीडीपी के पास था, लेकिन टीडीपी की संख्या ज्यादा है तो उनको एक और पद दिया गया है, वो मंत्रालय नहीं है बल्कि डिप्टी स्पीकर का दिया गया है। मतलब डिप्टी स्पीकर, कहाँ ये बातें हो रही थी कि भाई डिप्टी, उनको स्पीकर भी चाहिए और ये भी चाहिए, तो डिप्टी स्पीकर, क्योंकि स्पीकर जब कोलिशन गवर्नमेंट होता है तो स्पीकर का रोल बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। ये भारतीय जनता पार्टी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रही है। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो चार मंत्रालय मैंने आपको बताया, तो इसका मतलब ये है कि भारतीय जनता पार्टी के पास होम मिनिस्ट्री भी है, फिनेंस मिनिस्ट्री भी है, डिफेंस मिनिस्ट्री भी है, फॉरेन मिनिस्ट्री भी है, तमाम इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर वाला मिनिस्ट्री है, सड़क निर्माण का IT है, लॉ है, ये जो ह्यूमन डेवलपमेंट है, ये सारी चीजें जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी, तो एक तो थ्योरी खत्म हो गई, एक थ्योरी खत्म हो गई कि कमजोर सरकार बनेगी, प्रधानमंत्री मोदी का जो है हाथ पर काट दिया जाएगा, वो एक मजबूत प्रधानमंत्री <laughs> नहीं, ये मजबूत प्रधानमंत्री की निशानी है। और एलाइज लोगों को क्या मिलेगा, और भी बहुत सारे लोग हैं। फॉर्मूला जो सेट किया गया है वो फोर is to one, मतलब चार सांसद के ऊपर एक मंत्रालय, ये कहानी है। अब कुछ और, जैसे मिनिस्टर ऑफ स्टेट, ये अलायंस को दिए जाएंगे, इसमें दो इंपॉर्टेंट मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो है अलायंस को दिया जाएगा, जिसमें फाइनेंस और डिफेंस मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो है वो अलायंस पार्टनर को दिए जाएंगे। प्लस और भी छोटे-छोटे जो मंत्रालय हैं जो बाकी अलायंस को दिया जाएगा, उसमें टूरिज्म है, एमएसएमई है, स्किल डेवलपमेंट है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, अर्थ साइंस है, सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट। तो ये मंत्रालय जो है वो अलायंस पार्टनर को बांटा जाएगा। अब सारी कहानी खत्म हो गई। ये जो डाउट क्रिएट कर रहे थे जो लोग कि भाई चलेगी नहीं चलेगी, और ये रीजन है कि अब कांग्रेस पार्टी भी बेदम हो गई कि अब यहां पे कुछ नहीं किया जा सकता और NDA एकजुट हो रहा है। Nitish Kumar ने क्या कहा? Nitish Kumar ने साफ-साफ कहा कि प्रधानमंत्री जी इस बार तो कुछ चूक हो गई, कुछ लोग इधर उधर कुछ सीटों पे जीत गए, अगली बार वो भी नहीं जीत पाएंगे। मतलब इस बार तो इस बार Nitish Kumar ने कहा कि भाई दो हज़ार उनतीस में भी आप ही प्रधानमंत्री बनेंगे।
लेकिन नीतीश का एक बयान चर्चा में चल रहा है, उन्होंने कहा कि जो काम अधूरे रह गए हैं उसे पूरा किया जाएगा। क्या उन्होंने इशारों इशारों में कुछ डिमांड रख दी है?
राइट, दो चीजें जो हैं जो टीडीपी और जेडीयू की तरफ से जो बहुत ही प्रबल तरीके से रखा गया है वो कि टीडीपी का ये मानना है कि जब पिछली बार ये NDA से बाहर निकले थे, they wanted special status. Special status क्या होता है? ये एक जिसको कहते हैं कि जुमला है, रियल इसका मतलब ये है कि they want an special package for their respective state, कि ताकि वो वहां पे डेवलपमेंट का काम और बड़े पैमाने पे कर सकते हैं, वहां पे पैसे चाहिए केंद्र से। तो ये दो चीजें, एक तो टीडीपी आंध्र प्रदेश के लिए मांग रही है और Nitish Kumar बिहार के लिए मांग रहे हैं। तो बिहार और वहां देने में कोई दिक्कत इसलिए भी अब नहीं है क्योंकि वहां पे भी NDA की सरकार है आंध्र प्रदेश में, और यहां पे भी बिहार के अंदर में भी NDA की सरकार है, वहां भी बीजेपी के मंत्री हैं, दिल बिहार में भी बीजेपी के मंत्री और डिप्टी सीएम, तमाम वो अरेंजमेंट है। तो ये मुझे लग रहा है कि ये दो चीजें जो स्पेशल पैकेज जो है बैठ करके बनाया जाएगा। हिंदुस्तान के संविधान में, सिस्टम में कोई स्पेशल स्टेटस किसी राज्य को देने की कोई व्यवस्था नहीं है, लेकिन फॉर प्रैक्टिकल पर्पस इसका मतलब यही होता है कि they want extra grants, अलग पैसा एक बड़ा जिसके ऊपर वो डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर का काम कर सकते हैं। तो ये आंध्र प्रदेश के लिए और बिहार के लिए उस पर एग्रीमेंट हुआ है। शायद एक दो महीने के अंदर में उसकी रूपरेखा भी तैयार हो जाएगी कि क्या-क्या चीज़ के लिए कितना पैसा और कब और कैसे दिया जाएगा, इसकी योजना, इसकी बातचीत हो गया। और मुझे लग रहा है इसलिए जो Nitish Kumar हैं वो भी बड़े खुश नजर आ रहे हैं। When he will go back Bihar, तो बिहार में लोग पूछेंगे कि भाई आपने तो प्रधानमंत्री को बना दिया, आप क्या बिहार के लिए लेकर के आए? तो वो कह सकेंगे कि भाई हमने जो है बिहार के लिए ये स्पेशल पैकेज हम लेकर के आए हैं। फिर टीडीपी वाले भी आंध्र प्रदेश में जाएंगे कि देखिए अभी तक सरकार बदली, हम वहां पे पूरी तरीके से बदलाव, क्योंकि बहुत सारी चीजें जो ये बंटवारा हुआ, ये जो वन ऑफ द प्लैंक जिसके ऊपर ये चुनाव लड़ रहे थे टीडीपी वाले और जनसेना वाले, वो लोग ये कह रहे थे कि जिस तरीके से आंध्र प्रदेश का बंटवारा हुआ उसमें हम लोगों को कंगाल कर दिया गया, सब कुछ जो है हैदराबाद हैदराबाद सारी चीज़ें जो है वो तेलंगाना में चली गई और हमें जो है बर्बाद कर दिया, तो हमें स्पेशल जो है कुछ मदद की आवश्यकता होगी। तो ये सारी चीज़ें, और जिस माहौल में जो एक होता है बॉडी लैंग्वेज, यहाँ तो मुझे एक ही आदमी टेंस नजर आ रहे थे।
पीएम तो आगे आने वाले 10 साल का जिक्र कर रहे हैं और वो ये भी कह रहे हैं कि मैं ये बहुत जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ।
ये आगे दस साल के, मैं तो बता रहा हूँ कि जिस तरह का बॉडी लैंग्वेज, जिस तरह के माहौल में ये सारी चीज़ें की जा रही है वो अपने आप में पॉजिटिव है। लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि ये सारे कार्यक्रम को देखने में ये बिल्कुल समझ में आया कि एक आदमी बड़ा टेंस्ड है, और वो व्यक्ति हैं यूपी के प्रधान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। वो इस हार के कारण को तो ढूंढेंगे ही और कल्प्रिट्स को वो बख्शेंगे नहीं, ये उनके बॉडी लैंग्वेज से बिल्कुल समझ में आ रहा है। तो जो माहौल है, जिस तरीके से चिराग पासवान ने भाषण दिया, जिस तरीके से टीडीपी की तरफ से बातें कही गई, जिस तरीके से Nitish Kumar ने पैर छू लिया प्रधानमंत्री मोदी का, तो बिल्कुल वो रोकते, वो किसी को नहीं पैर छूने के लिए कहते।
हालांकि मोदी ने उन्हें रोका लेकिन वो रुके नहीं।
लेकिन मैं बार बार बात को कहता हूं कि ये ये it is out of respect, it is not something that कि आदमी जो है डेलिबरेटली कर रहा है या उनको नीतीश प्रधानमंत्री मोदी की कोई जो है ना वो चापलूसी करने की आवश्यकता है, बिल्कुल नहीं। Nitish Kumar अपने आप में एक शख्सियत है, बड़े लीडर हैं, लेकिन it is out of respect आदमी इस तरीके से झुक जाता है। तो ये
एक बात पीएम मोदी ने और इशारा की कि जो लोग सवाल उठाते थे कि बीजेपी अकेले अपने दम पर बहुमत लेके नहीं आई, उन्होंने कहा कि ये बहुत जरूरी है कि सरकार चलाने के लिए बहुमत से आना बहुत जरूरी है, लेकिन देश चलाने के लिए सर्वमत बहुत जरूरी है।
यही मेन चीज जो है, आप ये देखिए, जो लोग ये सवाल कर रहे हैं उनको जरा 2019 और 2014 में बनाई गई सरकार के ऊपर भी देखना चाहिए। जब NDA के रूप में ये चुनाव लड़े, भारतीय जनता पार्टी को अकेले बहुमत आई 2014 में भी और 2019 में भी, तो क्या जो NDA के अलाइज थे उनको मंत्रालय नहीं दिया गया? दिया गया। इसका मतलब क्या है? सर्वमत। आप साथ में चुनाव लड़ रहे हो, हमको बहुमत आ गया तो सबको भगा दिया गया, ये एटीट्यूड तो प्रधानमंत्री मोदी ने नहीं रखा। और यही विश्वास जो NDA Alliance पे उन्होंने किया, उस वजह से ही उसी का ये परिणाम है कि आज NDA एक जगह है, अदरवाइज पता नहीं क्या-क्या प्रलोभन और क्या-क्या कहानी अभी हो रही होती। तो मुझे लग रहा है कि अब what ever said and done, सब मामला खत्म। प्रधानमंत्री मोदी की राज तिलक की शपथ की जो है वो तैयारी देश को करना चाहिए। अब पांच साल फिर से मोदी सरकार है।
धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो कोई भी कंफ्यूजन अब शायद नहीं बचा होगा क्योंकि अब कंफ्यूजन क्लियर हो गया है। नई सरकार गठन की अब पूरी तैयारी जोरों शोरों से चल रही है। सेंट्रल हॉल में NDA की बैठक हुई जिसमें Narendra Modi को NDA संसदीय दल का नेता चुन लिया गया है और बताया जा रहा है कि शाम तक Narendra Modi राष्ट्रपति से मुलाकात करेंगे, सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे और उसके बाद 9 तारीख को Narendra Modi एक बार फिर से प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital tv.